खबर मोतिहारी से है मोतिहारी के पीपरा कोठी में ओवर ब्रिज के नीचे हवाई जहाज की बॉड़ी फंस गई जिसे देखने के लिए लोगों की भारी भीड उमर पड़ी सूचना मिले के बाद पीपरा कोठी ताना देक्ष मनोज कुमार सिंग मौके पर पहुँचे और बताया कि हवाई जहाज की बॉड़ी को कड़ी मशकत के बाद बहार निकाला जा सका ये भी बता दे कि हवाई जहाज की बोडी को ट्रक पर लोड कर लखनों से आसाम के लिए सडक मार्ग से ले जाया जा रहा था और इस दोरान एनेच 27 पीपरा कोटी ओवर ब्रिज पार करने के दोरान वो फंस गया इस घटना में ओवर ब्रिज के निचले हिस्से सहीता फ्लाइट और ट्रक को शती भी पहुँची और शिवर में सिक्ष्या विबाग के अपर मुख्य साचेवके के पाठक जिले के पीपराट बताया ज़रा है पीबराही प्रकंड के कई विद्यालेओं का नरक्ष्ण करते दिखे जहां विद्याले की कूँ ववस्ता को देखते हुए वहाँ पर मौझूद सिक्षकों की क्लास भी लगाई कहा कि सरकार विद्याले के सभी व्यवस्तां को दुरुस्त किया है साथ ही ये भी कहा कि विद्याले से ड्यूटी के समय पर गायब रहरे पर सिक्षकों की वेतन जो है वो उसमें कटौती की जाएगे वहीं विद्याले में पढ़ रहे बच्चों से बातचीत की और उन्हें आगे बढ़ने की प्रेड़ना भी दी लिए आद जो हां जाते हैं है यहां तो पढ़ाई के पैसे भी लगते हैं हुआ बढ़ा करो और पढ़ाएंगे और पिचर आप यह बढ़ाइं आ रहे है विद्याले आपन कोशीं में आप किया क्या कुए ठूप सारा लिड़वार जाना नहीं इंग पीड़वार आएं नही तो चलिए बुड़ तो सब्ट पांच में तक पढ़ते हैं भूख तो नहीं लगती हैं नहीं तक चबाउस लाते हैं वह जा सार अदक ओम ड़ा जास ला घख गह जहें तक लुछ यालों कम लुगते हैं रिक में सह जा गिमा में सब्सबोंल पांच झाल में नहीं हैं नहींrea बुछादी वेलेन नहीं तक पांच में सेल खॉगते हैं पांच में गयरत कर दोंगे हैं अभस जाओा हैं झाल झाल झाल